हेलो दोस्तों, हम लेकर आए हैं आपके लिए कक्षा बारह का जो पेपर है आपका बोर्ड एग्जाम का, कक्षा बारह का राजनीति विज्ञान यानी कि political science का पेपर। तो फटाफट से जुड़ जाइए और जैसे ही आपको पेपर मिलता है आपको सबसे पहले क्या करना है, रोल नंबर जरूर लिखना है, बिना रोल नंबर के आपकी कॉपी चेक नहीं होगी। तो आइए स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ। सभी प्रश्नों के उत्तर आपको बताए जाएंगे तो आप टेंशन ना लें। पहला प्रश्न है, प्रथम महायुद्ध का कालखंड था। तो प्रथम महायुद्ध हुआ था आपके 1914 से 1918 ईस्वी में। ऑप्शन नंबर बी आपका सही उत्तर रहेगा। 1914 में स्टार्ट हुआ था और 1918 में ख़त्म हुआ था। दूसरा क्वेश्चन है, किस सैन्य अभियान को प्रथम खाड़ी युद्ध के नाम से जाना जाता है? तो उस प्रश्न को आप मिस कर दें, वो आपके जो भी बोर्ड का पेपर है उसमें से रिमूव कर दिया गया है। थर्ड है, यूरोपीय संघ की मुद्रा का क्या नाम है? तो उसका नाम है यूरो। फोर नंबर क्वेश्चन है, दक्षिण एशिया में सम्मिलित देश हैं? तो आपका उत्तर है भारत। नेक्स्ट है, क्योटो प्रोटोकॉल उन्नीस सौ सत्तानवे में मुख्य विषय वस्तु क्या थी? तो मुख्य विषय वस्तु थी ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन को कम करना। प्रश्न संख्या छः है, विश्व का सबसे बड़ा तेल उत्पादक देश कौन सा है? तो वह है सऊदी अरब। सात नंबर है, निम्न में से कौन ट्रिस्ट विद डेस्टिनी से संबंधित है? तो वह है जवाहरलाल नेहरू। नेक्स्ट है, खुली प्रतिस्पर्धा और बाजार मूलक अर्थव्यवस्था के जरिए प्रगति की पक्ष वाली राजनीतिक विचारधारा को कहते हैं। तो इससे कहते हैं हम दक्षिण पंथ। नौ नंबर प्रश्न है, वाडुंग सम्मेलन कब हुआ? तो वाडुंग सम्मेलन हुआ था उन्नीस सौ बावन ईस्वी को। दस नंबर प्रश्न है, उन्नीस सौ इकहत्तर के लोकसभा चुनावों में इंदिरा गांधी की कांग्रेस को कितनी सीटें मिली? तो इसका उत्तर रहेगा तीन सौ बावन सीटें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उन्नीस सौ चौहत्तर के संपूर्ण क्रांति का आह्वान किसने किया? तो यह किया था जयप्रकाश नारायण ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उन्नीस सौ नवासी में राष्ट्रीय मोर्चा सरकार के प्रधानमंत्री कौन थे? तो प्रधानमंत्री थे वीपी सिंह। अब क्वेश्चन है जिसमें आपको रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी है। पहला है, चेकोस्लोवाकिया के विभाजन से चेक गणराज्य तथा स्लोवाकिया नामक दो देश बने। सेकंड नंबर क्वेश्चन है, श्रीलंका की राजनीति में सिंहली समुदाय का प्रभाव रहा है। थर्ड है, 1944 में उद्योगपतियों के समूह द्वारा नियोजित अर्थव्यवस्था के प्रस्ताव को बॉम्बे प्लान कहा जाता है। चार नंबर है, तिब्बत के पारंपरिक नेता दलाई लामा ने उन्नीस सौ उनसठ में भारत से शरण मांगी। पाँच नंबर है, पाँच अगस्त 2019 को जम्मू कश्मीर पुनर्गठन अधिनियम 2019 द्वारा अनुच्छेद 370 समाप्त कर दिया गया। नेक्स्ट है, 2004 के लोकसभा चुनाव में खाली जगह गठबंधन की सरकार बनी।
तो वह बनी थी संयुक्त प्रगतिशील। थर्ड नंबर क्वेश्चन है जिसमें आपका अति लघुत्तरात्मक प्रश्न है। इनको देखने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि जिन्होंने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लें, जिससे आपको हर वीडियो की अपडेट टाइम से मिल सके। और डिस्क्रिप्शन में हमारे व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक है, जाइए ज्वाइन कर लीजिए। और अगर आपको व्हाट्सएप नंबर चाहिए, कोई भी डाउट हो तो आप हमें मैसेज कर सकें, इसलिए हमारा नंबर है seven eight double seven eight nine double six four eight. देखते हैं क्वेश्चन नंबर तीन के क्वेश्चन। इसमें है आसियान संगठन के किन्हीं चार सदस्यों, सदस्य देशों के नाम लिखिए। तो पहला है इंडोनेशिया, दूसरा मलेशिया, तीसरा म्यांमार और चौथा थाईलैंड। चार नंबर क्वेश्चन है भारत की लुक ईस्ट व एक्ट ईस्ट नीति के अंतर्गत कौन से देता, देश आते हैं? तो उत्तर है आपका बांग्लादेश, म्यांमार तथा आसियान। क्वेश्चन नंबर पाँच है लीग ऑफ नेशंस के स्थान पर संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना का मुख्य कारण क्या था? तो उत्तर है आपका लीग ऑफ नेशंस दूसरा विश्व युद्ध नहीं रोक सका था, इस कारण अंतर्राष्ट्रीय झगड़ों को रोकने व राष्ट्रों के बीच सहयोग की स्थापना हेतु संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना की गई। नेक्स्ट है सुरक्षा के अपारंपरिक धारणा के दो पक्ष कौन से हैं? तो पहला है मानवता की सुरक्षा और दूसरा है विश्व सुरक्षा। सात नंबर क्वेश्चन है सीमांत गांधी के नाम से कौन प्रसिद्ध हुए? तो आपका उत्तर है खान अब्दुल गफ्फार खान प्रसिद्ध हुए। आठ नंबर क्वेश्चन है प्रथम पंचवर्षीय योजना कब शुरू की गई? तो यह शुरू की गई थी उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है उन्नीस सौ इकसठ में गुट निरपेक्ष आंदोलन का पहला सम्मेलन कहाँ हुआ? तो इसका उत्तर है उन्नीस सौ इकसठ में गुट निरपेक्ष आंदोलन का पहला सम्मेलन बेलग्रेड में हुआ। दस नंबर है लाल बहादुर शास्त्री की मृत्यु के पश्चात उनके राजनीतिक उत्तराधिकारी के रूप में किन नेताओं के बीच मुकाबला था? तो इसका उत्तर है लाल बहादुर शास्त्री की मृत्यु के बाद उनके राजनीतिक उत्तराधिकारी के रूप में श्रीमती इंदिरा गांधी तथा मोरारजी देसाई के बीच मुकाबला था। प्रश्न संख्या ग्यारह है पच्चीस जून उन्नीस सौ पचहत्तर को संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत आपातकाल की घोषणा की गई? तो यह अनुच्छेद है तीन सौ बावन। नेक्स्ट है मंडल आयोग ने पिछड़ी जाति के लिए क्या सिफारिशें की थी? तो इसका उत्तर है मंडल आयोग ने शिक्षा संस्थाओं तथा सरकारी नौकरियों में पिछड़ी जातियों के लिए सत्ताईस प्रतिशत आरक्षण की सिफारिश की थी। अब है आपके लघुत्तरात्मक प्रश्न, उत्तर सीमा आपकी पचास शब्द है। प्रश्न चार है आपका सोवियत संघ के विघटन के समय वहाँ के राष्ट्रपति कौन थे? तो इसका उत्तर है वहाँ के राष्ट्रपति थे मिखाइल गोर्बाचोव। प्रश्न छः है चीन में कृषि के निजीकरण के क्या लाभ हुए? तो कोई दो लाभ बताने हैं। तो पहला है इससे कृषि उत्पादों तथा ग्रामीणों की आय में उल्लेखनीय वृद्धि हुई और सेकंड है इससे ग्रामीण उद्योगों की संख्या तेजी से बढ़ी। प्रश्न संख्या सात है भारत व पाकिस्तान के मध्य विवाद का मुख्य कारण पाक द्वारा आतंकवाद को प्रोत्साहन देना है। इसके कोई दो का उदाहरण लिखिए। तो इसका उत्तर है पहला है, पाकिस्तानी कश्मीरी उग्रवादियों को हथियार, प्रशिक्षण और धन देता है तथा भारत पर आतंकवादी हमले के लिए उन्हें सुरक्षा प्रदान करता है। सेकंड है, पाकिस्तान खालिस्तान समर्थक उग्रवादियों को हथियार तथा गोला बारूद दे रहा है। प्रश्न आठ है, अप्रवासी एवं शरणार्थी में अंतर बताइए। तो इसका उत्तर है, अप्रवासी उन्हें कहा जाता है जो अपनी इच्छा से स्वदेश छोड़ते हैं और शरणार्थी उन्हें कहते हैं जो युद्ध, प्राकृतिक आपदा अथवा राजनीतिक उत्पीड़न के कारण स्वदेश छोड़ने पर मजबूर होते हैं। प्रश्न नौ है, खनिज उद्योगों से पर्यावरण को होने वाले कोई दो दोष बताइए। उत्तर है आपका, पहला है खनिज उद्योग रसायनों का भरपूर उपयोग करते हैं, इससे भूमि तथा जलमार्ग प्रदूषित होते हैं। और सेकंड है खनिज उद्योग स्थानीय वनस्पतियों का विनाश करते हैं, इससे वायु प्रदूषण बढ़ता है। प्रश्न दस है, स्वतंत्रता के समय ब्रिटिश इंडिया दो भागों में था, इस कथन को संक्षेप में स्पष्ट कीजिए। तो इसका उत्तर है, पहला है ब्रिटिश भारत और दूसरा है देशी राज्य। तो ब्रिटिश भारत का शासन तत्कालीन भारत सरकार के अधीन था, जबकि देशी राज्यों का शासन देशी राजाओं के हाथ में था। प्रश्न बारह है, स्वतंत्रता के बाद भारत और चीन के मध्य मैत्री संबंधों के खराब होने के कोई दो कारण लिखिए। तो पहला कारण है, भारत और चीन में महत्वपूर्ण विवाद सीमा का विवाद है। चीन ने सन उन्नीस सौ बासठ में भारत पर आक्रमण कर भारत की भूमि पर कब्जा कर लिया। और दूसरा है, चीन का तिब्बत पर कब्जा तथा भारत का दलाई लामा को राजनीतिक शरण देना। प्रश्न तेरह है आपका, लाल बहादुर शास्त्री के सामने रही कोई दो चुनौतियों की संक्षिप्त में विवेचना कीजिए। तो पहला है, देश में अनाज की कमी थी और दूसरी चुनौती है, उन्नीस सौ बासठ में चीन के साथ हुई पराजय के कारण देश का मनोबल नीचा था तथा सीमांत क्षेत्रों में तनाव विद्यमान था। शास्त्री जी ने इन दोनों चुनौतियों से निपटने के लिए अधिक अन्न उगाव के साथ जय जवान जय किसान का नारा दिया था। प्रश्न सोलह है, बामसेफ पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। तो आपका उत्तर है, बामसेफ का गठन उन्नीस सौ अठहत्तर में हुआ। इसका पूरा नाम backward and minority communities employees federation है। यह सरकारी कर्मचारियों का कोई साधारण सा ट्रेड यूनियन नहीं था। इस संगठन ने बहुजन अर्थात अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग और अल्पसंख्यकों की राजनीतिक सत्ता की जबरदस्त तरफदारी की। तो ये था खंड ब के उत्तर। अब खंड से और खंड द नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे हम। तो यहाँ तक आप याद कर लीजिए, सारे उत्तर आपको बता दिए गए हैं। और एक रिक्वेस्ट और है, जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लें, जिससे आपको हर वीडियो की अपडेट टाइम से मिल सके। डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक है, जाइए ज्वाइन कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.